आजकल हर तरफ चर्चा अफगानिस्तान और तालिबान की है। भारत का पड़ोसी मुल्क जिसकी आबादी करीब करीब चार करोड़ के आसपास है। खबर है कि वहां के राष्ट्रपति अशरफ गनी और उपराष्ट्रपति जो सालेह हैं वो दोनों देश छोड़कर भाग चुके हैं। आ, किस देश में भी कंफर्मेशन नहीं है, तजाकिस्तान का अनुमान लगाया जा रहा है। आधिकारिक पुष्टि नहीं है, लेकिन जिस समय मैं ये वीडियो बना रहा हूं दोनों देश छोड़कर भाग चुके हैं। तालिबान का राजधानी काबुल पर कब्जा हो चुका है। राष्ट्रपति भवन से लेकर तमाम जो आधिकारिक संस्थान है वहां पर तालिबान का कब्जा है। ये पूरा घटनाक्रम काफ़ी नाटकीय रहा है। दो तीन साल पहले दोहा में बातचीत शुरू हुई अमेरिका और तालिबान के बीच, और उसके बाद अमेरिका फैसला करता है कि वो अफगानिस्तान से बाहर जाएगा। अमेरिका जैसे ही अफगानिस्तान से लौटना शुरू करता है, तालिबान बिना किसी ज़्यादा खून खराबे के पूरे अफगानिस्तान पर कब्जा कर लेता है, जो बहुत शॉकिंग है। नमस्कार, मैं हूं Pankaj Kumar और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Gazab India, जहां आज मैं बात करूंगा तालिबान की। आपने बहुत सारी खबरें सुनी पढ़ी होंगी तालिबान की क्रूरता के बारे में, उसके अत्याचारों के बारे में, उसके शरिया कानून के बारे में, लेकिन आखिर ये तालिबान बना कैसे, तालिबान आया कैसे, तालिबान पूरे अफगानिस्तान पर उसने कब्जा पहली बार कब किया, बीच में कब खत्म हुआ, अब उसकी वापसी कैसे हो रही है, सब कुछ जानेंगे हम इस वीडियो में। तो शुरुआत करते हैं कि आखिर तालिबान बना कैसे। नब्बे का दशक पूरी दुनिया के लिए अहम रहा है। सोवियत संघ का विखंडन हुआ, अमेरिका एक तरफा दुनिया का दरोगा बन गया, चीन महाशक्ति के रूप में, आर्थिक महाशक्ति के रूप में चीन का उभार होना शुरू हुआ। भारत में अस्थिरता थी, भारत में एलपीजी यानी लिब्रलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन का दौर था, वो शुरू हुआ। तो पूरी दुनिया एक अलग बदलाव से नब्बे के दशक में महसूस कर रही थी, पूरी दुनिया में बदलाव हो रहा था। उसी समय जो उत्तरी पाकिस्तान का जो इलाका था, जो अफगानिस्तान से सटा हुआ इलाका था, वहां पर ये तालिबान का उभार हुआ। जो तालिबान है उसका जो लिटरल अगर मीनिंग की बात करें तो दरअसल पूरे जो अफगानिस्तान की जो भाषा है पश्तो जो है, पश्तो में छात्रों को तालिबान कहा जाता है। तो बेसिकली ये मूवमेंट था जो छात्रों के जरिए शुरू हुआ नब्बे के दशक में, और ये सबसे पहले मदरसों में शुरू हुआ। जो धार्मिक जो आयोजन होते थे, धार्मिक सेमिनार होते थे रिलीजियस, वहां पर इसकी शुरुआत हुई। और वहां पर जो कट्टर जो सुन्नी इस्लामिक जो जो भाषण थे वो दिए जाने लगे। और ऐसा जानकारों का मानना है कि इसके लिए जो फंडिंग की वो सबसे पहले जो है सऊदी अरब ने की थी। तो सऊदी अरब की फंडिंग की मदद से जो तालिबान जो की शुरुआत हुई, बेसिकली जो वहाँ के छात्र थे, छात्रों को पश्तून में तालिबान कहते हैं और मदरसों में और जो धार्मिक जो रिलीजियस जो सेमिनार्स थे वहाँ पर जो सुन्नी का जो इस्लाम है उसमें जो कट्टरपंथी विचार था उसको लेकर भाषणबाजी शुरू हुई। सऊदी अरब ने फंडिंग की और अफगानिस्तान और पाकिस्तान से जो सीमाई इलाके थे वहाँ पर इसकी शुरुआत होती है नब्बे के दशक में। दरअसल ये वही समय था जब सोवियत संघ का जब विखंडन हुआ और सोवियत संघ के जो सैनिक थे वो अफगानिस्तान से वापस अपने मुल्क लौट रहे थे और उसी समय तालिबान का उभार जब हुआ तो उसने लोगों से वादा किया कि अगर वो सत्ता में आते हैं तो वहाँ पे जो लोगों के बीच शांति, धार्मिक सौहार्द और इन सबको बढ़ावा देगा, करप्शन को ख़त्म करेगा। उस दौर में अफगानिस्तान में करप्शन बहुत ज़्यादा था, तो करप्शन को लेकर तालिबान ने कुछ वादे किए। और सबसे अहम बात यह थी कि तालिबान ने यह भी वादा किया कि अगर वो सत्ता में आता है तो वहाँ पे इस्लामिक कानून के मुताबिक, इस्लाम के मुताबिक शरिया कानून को लागू करेगा, कड़ाई से लागू करेगा। ये एक अहम उसकी बातचीत थी, चूँकि आप जानते ही हैं कि पाकिस्तान, अफगानिस्तान या जो पूरा वो इलाका है वो उसमें मुस्लिम धर्म के लोग ही हैं ज़्यादातर, तो वहाँ पर इस विचार को काफ़ी जो है मान्यता मिली कि यहाँ पर शरिया लागू होगा और इस्लाम का राज आएगा। तो इस तरह से तालिबान काफ़ी लोकप्रिय हो गया। तालिबान ने साल उन्नीस सौ पंचानवे में जो ईरान की सीमा से लगा हुआ प्रांत था अफगानिस्तान का हेरात, उस पर कब्जा किया और ठीक एक साल बाद उसने जो है राजधानी काबुल पर कब्जा कर लिया। और उसके बाद अगले दो तीन सालों में आप कह सकते हैं कि उन्नीस सौ अंठानवे आते आते तक तालिबान ने लगभग अफगानिस्तान के नब्बे फीसदी इलाकों पर कब्जा कर लिया। और वहाँ पर उस समय के जो राष्ट्रपति थे, जब उसने काबुल पर कब्जा किया तो वहाँ के जो राष्ट्रपति थे अफगानिस्तान के बुरहानुद्दीन रब्बानी, उनको तालिबान ने सत्ता से हटाया। बुरहानुद्दीन रब्बानी सोवियत संघ के सैनिकों के अतिक्रमण का विरोध करने वाले अफगानिस्तान मुजाहिदीन के संस्थापक सदस्यों में से एक थे। 20 सितंबर साल 2011 में इकहत्तर साल की उम्र में उनकी मौत हो गई। दरअसल काबुल में वो जहां रहते थे उनके घर पर बम ब्लास्ट हुआ और उनकी मौत हो गई। वो उस समय जब तालिबान ने जब पहली बार जब टेक ओवर किया जब अफगानिस्तान में, उस समय वो अफगानिस्तान के राष्ट्रपति थे और वो जो मुजाहिदीन थे जो सोवियत संघ के खिलाफ लड़ रहे थे, उनके संस्थापक फाउंडिंग जो मेंबर्स थे उनमें से वो एक थे। यहाँ पर एक अहम सवाल ये है कि जब उन्नीस सौ पंचानवे के बाद जब तालिबान ने जब तालिबान का वहाँ जब राज आया, जब तालिबान ने अफगानिस्तान पर जब रूल किया, तो शुरुआत में तालिबान काफ़ी लोकप्रिय भी हुआ, लोगों के बीच में उसकी मान्यता भी मिली। उसकी वजह क्या थी? क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि बंदूक की नोक पर आप सत्ता को हथिया लें और आप लोकप्रिय भी हो जाएं, ये बहुत शॉकिंग है। दरअसल हुआ ये कि उस समय जिस समय रब्बानी वहाँ के राष्ट्रपति थे, उस समय वहाँ करप्शन बहुत आम बात थी। तो जब तालिबान आया तो उसने करप्शन पर रोक लगाई, सड़कें बनाई, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर पर काम किया, व्यापार को बढ़ावा दिया, बहुत सारे ऐसे काम किए जो सुधारवादी काम थे शुरुआती दौर में। उसकी वजह से लोगों को काफ़ी सहूलियत हुई, लोगों ने उसको मान्यता दी, लोगों के बीच वो काफ़ी लोकप्रिय भी हुआ। अब दूसरा एक अहम सवाल ये है कि आखिर जब शुरुआत में लोकप्रिय हुआ, बाद में इसके खिलाफ आवाज़ क्यों उठने लगी, तालिबान को लेके लोग जो है बातें क्यों करने लगे, उसकी आलोचना क्यों हुई? तो दरअसल जब तालिबान आया तो तालिबान ने एक तरफ तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर पर काम किया, सड़कें बनाई और बाकी चीज़ें किया, लेकिन दूसरी तरफ उसने इस्लामिक और शरीयत कानून लागू कर दिया, जिसके बाद काफ़ी कड़ाई की चीज़ें होने लगी। जैसे मान लीजिए कि जो इस्लाम में जो कानून थे वो यहाँ लागू किए गए। अगर कोई चोरी करता है तो चोर का जो है हाथ और पैर दोनों काट दिए जाते थे, या कोई व्यभिचार जैसा कोई हरकत कर रहा है, या अगर कोई मान लीजिए हत्या जैसे जुर्म करता है या रेप जैसे जुर्म करता है तो उसको फांसी की सज़ा या सामूहिक तौर पर पत्थर मारने की सज़ा या उसके अंगों को काट देने की सज़ा, इस तरह की चीज़ें होने लगी। बाद में लड़कियों पर प्रतिबंध लगे, ये कानून बनाया गया कि जो है जो वहाँ के पुरुष होंगे अफगानिस्तान के वो दाढ़ी रखेंगे और जो महिलाएं होंगी वो बुर्का पहनेंगी, काले लिबास पहनेंगी। तो ये बात जो है मैंडेटरी कर दिया गया, जिसकी वजह से भी काफ़ी आलोचना हुई, वैश्विक पटल पर उसकी आलोचना हुई। इसके अलावा जो एक अहम फैसला था तालिबान का कि जो 10 साल से ऊपर की जो लड़कियां हैं वो स्कूल नहीं जाएंगी, तो ये महिलाओं के प्रति जो खासतौर से जो तालिबान का रवैया रहा वो काफ़ी आलोचनात्मक रहा, दुनिया भर में काफ़ी वो क्रिटिसाइज भी हुआ। इसके अलावा टीवी देखने, जो डिश एंटीना तोड़ दिए गए, उनके दफ्तर तोड़ दिए गए, म्यूज़िक पर प्रतिबंध था कि वो ऐसा मानते थे कि इस्लाम में म्यूज़िक हराम है, संगीत हराम है, तो संगीत पर तालिबान ने प्रतिबंध लगाया। बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी संगीत पर, फिल्म पर, वहाँ के डिश टीवी, ये तमाम जो चीज़ें थी इस पर तालिबान ने रोक लगाई, लड़कियों पर खासतौर से उसने पाबंदी लगाई। तो ये वजह रही जिसकी वजह से तालिबान की लोकप्रियता खत्म हुई और तालिबान की दुनिया भर में और उसके फैसलों की आलोचना हुई। अब एक और अहम सवाल ये है कि तालिबान ने जब अफगानिस्तान पर पहली बार कब्जा किया तो उसको किन देशों ने मान्यता दी, क्योंकि कि कितने देशों ने उसको एक्सेप्ट किया कि ये एक गवर्नमेंट है। तो दरअसल पाकिस्तान पहला पहली वो सरकार थी जिसने तालिबान को मान्यता दी। पाकिस्तान के अलावा तीन देश थे दुनिया में, पूरे मुल्क, तीन मुल्क ऐसे थे जिन्होंने तालिबान के शासन को मान्यता दी, सऊदी अरब, पाकिस्तान और संयुक्त अरब अमीरात। ये तीन मुल्क थे जिन्होंने इसको मान्यता दी। और जब तालिबान का शासन खत्म हुआ तो आखिरी वो देश जो इसने तालिबान को सरकार के रूप में नहीं माना, वो आखिरी देश भी पाकिस्तान था। और बार बार पाकिस्तान पर यह आरोप लगता रहा है कि तालिबान को बनाने में उसकी बड़ी भूमिका रही है। आ, उसको उसका संस्थापक भी माना जाता है। बहुत लोग कहते हैं कि तालिबान को बनाया ही पाकिस्तान ने है, तो वो क्या है वो भी सोचते हैं। पाकिस्तान पर जब बार बार ये आरोप लगे कि उसने तालिबान को बनाया है, और पाकिस्तान ने बार बार हमेशा की तरह उसने खारिज भी किया, लेकिन ये बात भी सच है कि जो तालिबान के जो फाउंडिंग मेंबर्स थे या शुरुआती जो सदस्य थे वो ज़्यादातर पाकिस्तानी मदरसों से ही पढ़कर निकले थे। तो इस बात को कहीं ना कहीं बल मिलता है कि तालिबान में जो लोग थे अगर वो पाकिस्तान के मदरसों से निकले हैं तो उसको बनाने में कहीं ना कहीं भूमिका पाकिस्तान की रही है। और जैसा कि जब तालिबान पहली बार सत्ता में आया तो उसको उसने जो है मान्यता भी दी थी और बाद में बहुत सालों तक उसने फंडिंग करता रहा, उसको हथियार, पैसे, बाकी चीज़ें मुहैया कराता रहा। बाद में भी उसने जो तालिबान के जो सदस्य, मैं बाद में आपको बताऊंगा जब वो भागे हैं वहाँ से, तो उनको अपना शरण भी दिया है उसने। तो तालिबान को बनाने में पाकिस्तान की भूमिका तो रही है और ये स्पष्ट होता भी रहा है, भले ही पाकिस्तान इससे कितना भी इनकार करे। अब सवाल ये है कि आखिर तालिबान का शासन अफगानिस्तान से खत्म कैसे हुआ था।
11 सितंबर 2001 की तारीख बहुत महत्वपूर्ण है विश्व के इतिहास में। अमेरिका के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमला होता है, आपको याद ही होगा, वो आपने जानते ही होंगे 11 सितंबर को। 11 सितंबर 2001 को जब अमेरिका के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर जब हमला हुआ तो जो उसका दोषी था, जो आरोप लगा, वो ओसामा बिन लादेन पर लगा और ऐसा अमेरिका और दुनिया भर के देशों ने माना कि ये अफगानिस्तान में छुपा हुआ है और तालिबान का इसको संरक्षण प्राप्त है। उसके बाद सितंबर में ही जो है उसके जस्ट एक महीने बाद अमेरिका ने जो है ओसामा बिन लादेन को खोजने के लिए अफगानिस्तान पर वो हमला कर देता है, जिसके बाद पूरी दुनिया की नजर तालिबान पर गई। तालिबान पर आरोप लगा कि उसने हमले का मुख्य दोषी ओसामा बिन लादेन को पनाह दी है। 7 अक्टूबर साल 2001 को अमेरिका के नेतृत्व में सैन्य गठबंधन ने अफगानिस्तान पर हमला कर दिया। दिसंबर के पहले सप्ताह में तालिबान का शासन खत्म हो गया, लेकिन ओसामा बिन लादेन और उस समय तालिबान का प्रमुख रहा मुल्ला मोहम्मद उमर वहां से बच निकलने में कामयाब रहा। सितंबर साल 2012 में तालिबान लड़ाकों ने काबुल में कई हमले किए, नेटो के कैंप पर भी हमला किया। साल 2013 में तालिबान ने कतर में दफ्तर खोलने का ऐलान किया। अगस्त 2015 में तालिबान ने स्वीकार किया कि संगठन ने मुल्ला उमर की मौत को दो साल तक छुपाया। मुल्ला उमर की मौत कथित स्वास्थ्य कारणों की वजह से पाकिस्तान के एक अस्पताल में हुई। इसके बाद तालिबान ने मुल्ला मंसूर को अपना नया नेता चुना। मुल्ला मंसूर की हत्या अमेरिकी ड्रोन हमले में मई 2016 में हुई और उसके बाद संगठन की कमान उनके डिप्टी रहे मौलवी हिबतुल्ला अखुनजादा को सौंपी गई। तो ये तो कहानी रही अमेरिका के आने की, तालिबान के बनने की, उसके बाद जो अस्थिरताएं रही उस पर ये पूरा आपने अभी तक सुना और समझा। अब अमेरिका वहां से जब वापस जा रहा है उस कहानी को समझते हैं। दरअसल साल 2018 बहुत एक अहम साल रहा। कतर जो देश है, वहाँ की जो राजधानी है दोहा, वहाँ पर अमेरिका और तालिबान एक साथ आमने सामने कुर्सी पर बैठते हैं और बात करते हैं और वहाँ पर दोहा जो समझौता है वो अहम है। यहाँ पर तय ये होता है कि अमेरिका ये मानता है कि वो आने वाले दिनों में अफगानिस्तान से अपने सैनिकों को वापस बुला लेगा। तालिबान कहता है कि वो अमेरिकी सैनिकों पर हमले बंद कर देगा। ये एक समझौता होता है। तालिबान कहता है कि वो शांति प्रोसेस जो है, जो पीस प्रोसेस है, उसमें वो भाग लेगा। अमेरिका कहता है कि वो यहाँ पर, यहाँ के लोगों पर सत्ता छोड़कर जाएगा। और बाद में अमेरिका डिसाइड करता है कि जो है वो 11 सितंबर 2021 तक पूरी तरह से अपने सैनिकों को अफगानिस्तान से वापस ले लेगा। उसके बाद जैसे ही वो अपने सैनिकों को वापस लेना शुरू करता है, बहुत जल्द देखते देखते ही जो है तालिबान फिर से उसने अफगानिस्तान पर वो कब्जा कर लेता है, जो अभी आप खबरों में देख पढ़ सुन रहे हैं। समझौते में तालिबान ने अपने नियंत्रण वाले इलाके में अलकायदा और दूसरे चरमपंथी संगठनों के प्रवेश पर पाबंदी लगाने की भी बात कही थी और राष्ट्रीय स्तर पर शांति बातचीत में शामिल होने का भरोसा दिया था। लेकिन समझौते के अगले साल से ही तालिबान ने अफगानिस्तान के आम नागरिकों और सुरक्षा बल को निशाना बनाना जारी रखा। तो ये बात रही कि अमेरिका यहाँ से वापस लौट रहा है, लगभग लौट चुका है और तालिबान की पूरी तरह से वापसी हो चुकी है।
काबुल में है, राष्ट्रपति भाग चुके हैं। ये पूरी जानकारी थी अब तक की तालिबान क्या है, क्यों है, कैसे बना, पहली बार सत्ता में कैसे आया, इस बार सत्ता से कैसे गया, इस बार सत्ता में कैसे आया, अमेरिका की इसमें क्या भूमिका रही, सोवियत संघ के सैनिकों के लौटने के बाद अफगानिस्तान में क्या हुआ। तो ये पूरी घटनाक्रम है। और अशरफ गनी जो अभी जो अंतिम राष्ट्रपति थे वो भाग चुके हैं वहाँ से। तो ये जानकारी आपको कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वैसे अफगानिस्तान के बारे में आप सब जानते ही हैं, बहुत मशहूर है क्या ऐसे करीब 30-40 साल पहले अफगानिस्तान काफ़ी एक विकसित विकसित तो नहीं कहेंगे बट एक प्रोग्रेसिव स्टेट था, प्रोग्रेसिव जगह थी जहाँ पे लड़कियाँ बाहर निकल सकती थीं, कॉलेजों में पढ़ सकती थीं, एक मॉडर्न सोसाइटी की तरफ बढ़ रहा था। लेकिन जैसे ही धर्म और बाकी चीज़ों के नाम पर वहाँ पे तालिबान की वापसी हुई है, आपने उसका हाल देखा, उसका अंजाम देखा, और अब बहुत ये डर है लोगों में कि वहाँ की लड़कियों का क्या होगा, वहाँ अब देश किस तरफ जाएगा, मतलब मॉडर्न युग की तरफ शायद ही जाए क्योंकि तालिबान आ रहा है तो लोगों में डर है कि शरिया कानून लागू होगा, पुराने तौर तरीके अपनाए जाएंगे, क्या लड़कियों को पहले जैसा था कि 10 साल की उम्र हो गई तो स्कूल नहीं जा सकते, तो क्या अभी भी लड़कियां अब स्कूल जा पाएंगी कि नहीं जा पाएंगी, कॉलेजों में पढ़ पाएंगी कि नहीं पढ़ पाएंगी, लड़कियों को लड़कों के बराबर अधिकार मिल पाएंगे कि नहीं मिल पाएंगे। ये तमाम सवाल हैं जो लोगों के जहन में है। आगे जैसा भी होगा मैं कोशिश करूंगा कि मैं वीडियो बनाऊं और उससे आप देख पाएँ। ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। कुछ अच्छा लगा तो भी लिखिए, कुछ बुरा लगा तो भी लिखिए, कुछ और जानना चाहते हैं तो भी लिखिए। ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए।